मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ बीते दिनों से गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में अपना इलाज करा रहे हैं। कमलनाथ ने आज ट्वीट के माध्यम से एक वीडियो संदेश जारी किया है, जिसमें उन्होंने पूर्ण स्वस्थ होने की बात कही। इसी बीच कांग्रेस आलाकमान ने कमलनाथ को बड़ी जिम्मेदारी सौंपे जाने की Khabar सामने आई है। सूत्रों के हवाले से जानकारी मिली है कि कमलनाथ जल्द ही पायलट और गहलोत के बीच जारी विवाद को सुलझाने के लिए जयपुर जा सकते हैं। sachinpilot और कमलनाथ के बीच रिश्ते काफी अच्छे माने जाते हैं, जिसके चलते आला कमान ने पायलट और गहलोत के बीच चल रहे विवाद को समाप्त करने के लिए कमलनाथ को ये जिम्मेदारी सौंपी है। Khabar है कि कमलनाथ ग्यारह जून को sachinpilot से दिल्ली में मिले थे। अब कयास लगाए जा रहे हैं कि कमलनाथ जल्द ही जयपुर का दौरा कर सकते हैं। इससे पहले पार्टी के विवादों को सुलझाने का जिम्मा अहमद पटेल के पास था, लेकिन उनके निधन के बाद आला कमान अब ये जिम्मा कमलनाथ को सौंपना चाहती है। माना जा रहा है कि आला कमान को डर है कि कहीं सिंधिया और जितिन प्रसाद की तरह अगर पायलट बगावत करते हैं तो पार्टी के पास युवा चेहरा नहीं बचेगा। वहीं अगले साल देश के कुछ राज्यों में विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में आला कमान पायलट और गहलोत के विवाद को जल्द से जल्द सुलझाना चाहती है।